आज मैं करने वाली हूँ ब्यूटी पीपल शैडव पैलेट का रिव्यू यह पैलेट कुछ इस तरह से दिखता है और अगर हम पैकिंग की बात कर लें तो इस तरह की पैकिंग में आता है यह पेपर बॉक्स है यह वाला और दो तीन चीजें इसकी बहुत ही अच्छी है एक तो यह प्रूटल फ्री है नॉन टॉक्सिंग है पैराफिन फ्री है और यह इसकी प्राइज अगर मैं बताओं कि उपर जो प्राइज लिखी है वह लिखी है 3.99 की पर यह मुझे 2.79 का मुझे रिसीव हुआ है और यह टोटल प्रड़क्ट है 18 ग्राम मैनिफेक्शरिंग डेट की बात कर लें तो 9.20 की मैनिफेक्शरिंग डेट है जबकी 8.23 बेस्ट बिफोर है ठीक है कुछ इस तरह से दिखता है और इसे हम ओपन कर लेते हैं यहां पर जो कुछ लिखा है उस में से थोड़ा बहुती इंफोर्मेशन यहां दे गई है देखो वाव कितना शाइनी शाइनी है ना यह बहुत अच्छी वाली पैकिंग है और इसका लॉक देखो आप काफी अच्छा लॉक है ट्रैवल फ्रेंडली है यह देखो ऐसे आवाज आती है तो अच्छा वाला लॉक है काफी अच्छा सुन्दर गुड लुकिंग पैलेट है यह देखो मेरा कैमरा भी दिख रहा है आपको इसके अंदर यह वाली पिल्म लगी है जिसे मैं निकाल दे काफी अट्राक्टिव है इसमें आपको टोटल 16 कलर मिल जाते हैं जो कॉंबिनेशन रखा गया है वह इस तरह से है कि आपको इसमें तीन ग्लिटर वाले आपको कलर मिलते हैं काफी वैलविटी टेक्शर का है यह मैं इसको टच कर रही हूं तो मुझे पता चल रहा है काफी की पिग्मेंटेशन देखो भाईव यह वाला जो पैलेट है इसमें आपको 3 टाइपFS раскry के गिलिटरी शेर्ट्स मिल रहा हैं जब कि आपको 2 टाइपस ऑफ मिल जाए लग जब कि बाकी सारे शेर्ट्स आपको मैल जाएँगे मैं आपको दिखाती हूं यह red one, purple and blue यह देखिए तीनों की pigmentation देखिए वाव और मैं यहाँ पर आपको वाव तो यह इसके glittery हैं देखिए highly pigmented है and अब मैं आपको shimmery shades दिखाती हूँ this one golden and the red one and the third is blue one three आपको यह मिल जाते हैं shimmery shades and again मैं तीनों को यहाँ पर यह देखिए हूँ यह देखिए हूँ look at the pigmentation बहुत ही अच्छी वाले pigmentation है जबकि हम इसमें जो मैट है जो यह यलो वाला है यह देखिए जो मैट में जो यलो one है इसका pigmentation बिल्कुल भी नहीं है actually जो मैट कलर होते है और उसमें जो यलो आपको मिलेंगे वो pigmentation उसकी अच्छी होती भी नहीं है जबकि यहाँ पर मैं दिखाऊं आपको यह green और यह वाला green और यह वाला green अच्छी पिग्मेंटेशन है यह देखिए ठीक है जबकि पॉपल ले ले अगर हम यह देखिए बहुत अच्छी pigmentation in matte shades की नहीं है इसे आपको बिल्ड करना पड़ेगा दो तीन बार आप इसे अप्लाई करके इनकी pigmentation को आप बिल्ड कर सकते हो तो यह चीज इस वाले shades के साथ है अगर combinations की बात की जाए तो अच्छी है जैसे आप यह blue apply करके purple apply करके उसके ओपर यह वाला shade apply करो तो काफी अच्छा look निकल के आएगा इसके जो यह glitters है यह इतने अच्छे इतनी अच्छी quality के हैं कि आप देखो बिल्कुल भी fallout नहीं हो रहा है बिल्कुल भी fallout नहीं हो रहा है आपको जो भी shimmers है ना इसको लगाने से पहले आपको glue apply करने की जरुवत नहीं है तो overall guys अच्छा palette है under 300 बहुत ही अच्छा palette है so friends यह था मेरा छोटा सा review like share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा मिलूँगे आपसे एक next video में तब तक के लिए bye bye take care